हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आपका होम ट्यूशन चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि हमने दो दिन पहले आपसे वादा किया था कि हम आपको हिंदी की QUIZ देने वाले हैं दोस्तों, तो उसी के क्रम में हमारी पहली वीडियो है, पहली QUIZ, जिसमें हम 25 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं एज लेटेस्ट CISF pattern. दोस्तों, हालांकि क्वेश्चन दोस्तों हमने एसएससी जीडी के पैटर्न पे लिए हैं, लेकिन आपको पता है कि CISF में भी 25 ही क्वेश्चन आएंगे फोर्थ सेक्शन में हिंदी के, तो हम इनको प्रैक्टिस करेंगे। बस आपसे मैं एक ही उम्मीद करता हूं कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करेंगे, लाइक करेंगे और share करेंगे दोस्तों। बस और हमें कुछ नहीं चाहिए। अगर आपको इन वीडियोज़ की पीडीएफ चाहिए दोस्तों तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा या आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में आ सकते हैं दोस्तों। ठीक है, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहली QUIZ. तो दोस्तों यहाँ पे निर्देश दे रखा है कि निम्नलिखित प्रश्नों के शब्दों के पर्यायवाची यानी कि समान आर्थक शब्द के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं, उचित विकल्प आपको चुनना है दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे धरती, तो धरती का जो पर्यायवाची है वो क्या बनेगा ये आपको बताना है। तो दोस्तों धरती के जो पर्यायवाची शब्द होते हैं उनमें आता है भूमि, धरा, वसुंधरा, पृथ्वी, धारिणी। तो दोस्तों इस सवाल का जो आंसर आएगा ऑप्शन डी आ जाएगा, भूमि। अगला सवाल है जंगल शब्द का पर्यायवाची बताइए। तो दोस्तों जंगल शब्द के जो पर्यायवाची शब्द होते हैं उस वो होते हैं कानन, वन, अरण्य और निर्जन। तो यहाँ पे जो इसका आंसर आएगा वो आएगा कानन दोस्तों। ठीक है, देखिए आप ये मत कहना कि जो अन्य शब्द हैं दोस्तों सर इनका एक्सप्लेनेशन दीजिए। भाई मैं मुझे मैथ और रीजनिंग आती है, जीके की ये जो जीके और हिंदी की QUIZ है ये आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए है, तो मैं बस इतना ही कर सकता हूँ। आपको यहाँ पे जितना मुझे पता है वो मैं आपको बता पा रहा हूँ। जो अन्य शब्द है उनका आप कृपया करके मुझे पर्यायवाची ना पूछें। ठीक है, अगला सवाल है पवित्र शब्द का पर्यायवाची क्या होगा। तो दोस्तों पवित्र शब्द के जो पर्यायवाची हैं उनमें आता है पावन, पुनीत और निर्मल। तो उस हिसाब से इसका जो आंसर आएगा वो आएगा पावन दोस्तों। अगला सवाल है दोस्तों निम्नलिखित प्रश्नों के विलोम शब्द आपको बताने हैं दोस्तों। अभी हमने पर्यायवाची देखे, अभी हमने विलोम शब्द आपको बताने हैं दोस्तों। ये ठीक वैसे ही है जैसे इंग्लिश में हम सिनोनियम्स और एंटोनियम्स पढ़ते हैं दोस्तों, है ना। तो यहाँ पे आपको विलोम शब्द बताना है। पहला शब्द है पक्ष, तो आप सभी जानते हैं पक्ष का तो विपक्ष बन जाएगा, बहुत आसान क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है लौकिक, तो लौकिक का अपोजिट क्या बनेगा ये आपको बताना है। तो लौकिक का अपोजिट बनेगा दोस्तों विपरीत शब्द अलौकिक। अगला सवाल है अनुरक्ति, तो अनुरक्ति का जो विलोम शब्द बनेगा वो बनेगा दोस्तों विरक्ति, ऑप्शन बी। ठीक है, अगला सवाल है दोस्तों, यहाँ पे आपको चार सेंटेंस दिए गए हैं और आपको ये चुनना है कि कौन सा सेंटेंस यहाँ पे बिल्कुल सही है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन दे रखा है कि मेरा ध्यान अपने मित्र की ओर था। दूसरा सेंटेंस है मेरे ध्यान मेरे मित्र की ओर थे, क्या ऐसा ये सही है? नहीं है। मुझका ध्यान, ये तो कोई दूसरी भाषा है भाई। मेरे ध्यान अपने मित्र की ओर थे, क्या ये भी सही है? नहीं। तो ऑप्शन ए इस सवाल का आंसर आएगा मेरा ध्यान अपने मित्र की ओर था। या हम ऐसे बोलते हैं कि मेरा ध्यान अपने मित्र की ओर थे, ऐसा तो नहीं बोलते ना। तो बस जो आपकी सामान्य जीवन में जो आप भाषा यूज करते हो वही आपको बताना है, बिल्कुल शुद्ध। दूसरा सवाल है आठ नंबर, इसके चार सेंटेंस है। संभवतः उनका आना निश्चित है, निश्चित है उनका आना। सी है संभवतः निश्चित है उनका आना, और ऑप्शन डी है उनका आना निश्चित है। तो आप कहेंगे सर ऑप्शन ए भी तो सही है, संभवतः उनका आना निश्चित ये भी सही है। एक बात बताइए, जब निश्चित ही है, जो चीज़ डेफिनेट हो चुकी है उसमें क्या हम पॉसिबिलिटी यूज करते हैं? नहीं करते। तो ये तीन सेंटेंस आप वैसे गलत कर सकते हो, ठीक है। और ये तो बिल्कुल इलॉजिकल अरेंज किया गया है, तो ऑप्शन डी इस सवाल का आंसर आएगा, उनका आना निश्चित है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ये भी चार सेंटेंस यहाँ पे, युवकों में निराशा छाई हुई है, और दूसरा है निराशावाद युवकों में छाई हुई है, निराशावाद युवकों पर छाया हुआ है, युवकों में निराशावाद छाया हुआ है। ये तीनों ही यहाँ पे गलत हैं। युवकों में निराशा छाई हुई है, ये यहाँ पे क्या होगा दोस्तों? सही होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, यहाँ पे आगे जो हमारे तीन क्वेश्चन आने वाले हैं, इनमें आपको मुहावरों के अर्थ बताने हैं, मुहावरे और लोकोक्ति। पहला सवाल है घाट घाट का पानी पीना। आपने अभी बड़े बुजुर्गों को सुना होगा, बोले मैंने घाट घाट का पानी पी रखा है, यानी उसको बहुत ज़्यादा अनुभव है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा? ऑप्शन ए, अलग अलग परिस्थितियों का अनुभव होना, ठीक है। ये ऐसा इसका आंसर ये नहीं आएगा कि कई स्थानों के लिए पानी की जांच करना, ठीक है। <laughs> तो ये आंसर नहीं होगा, ऑप्शन ए इस सवाल का आंसर आएगा। घाट घाट का पानी पीने का मतलब है कि अलग अलग परिस्थितियों का ज्ञान होना, अनुभव हो जाता है। अगला सवाल है जैसी करनी वैसी भरनी का समा जो पर्यायवाची है इसका अर्थ क्या, सॉरी मुहावरे का अर्थ क्या बनेगा? जैसी करनी वैसी भरनी, तो क्या इसका ये बनेगा कुछ भी प्राप्त नहीं होता, या अनुभवहीन इस संसार को स्वगत मानते हैं, कैसा होगा, या निरंतर प्रयास करना, प्रयत्न करना? नहीं, इसका जो सही अर्थ होगा वो होगा कर्म के अनुसार फल प्राप्त होता है। जैसा आप करोगे, जितनी मेहनत आप करोगे उतनी ही सक्सेस आपको मिलती है दोस्तों।
अगला मुहावरा है दूर के ढोल सुहावने होते हैं। तो क्या इसका मतलब ये बनेगा सहायता प्रदान करना? नहीं। इसका जो आंसर बनेगा दोस्तों, दूर से साधारण वस्तु भी अच्छी लगती है। ठीक है दोस्तों, तो दूर से साधारण वस्तु भी अच्छी लगती है। ठीक है, ये इसका आंसर आएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों यहाँ पे, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए प्रत्येक वाक्यांश के लिए एक शब्द का दीजिए। यानी आपको यहाँ पे शब्द दिया गया है, जैसे हम वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस पढ़ते हैं इंग्लिश में, वैसे ही आपको सेंटेंस का एक शब्द में आंसर देना है जो संविधान के प्रतिकूल हो। जो संविधान के प्रतिकूल हो उसको हम क्या कहते हैं दोस्तों? उसको हम असंवैधानिक कहते हैं। जो कठिनाई से भेदा या तोड़ा जा सके, यानी जिसको तोड़ने में कठिनाई होती है, तो उसको हम कहते हैं दोस्तों दुर्भेद्य। दुर्भेद्य, अभेद्य नहीं, अभेद तो हो जाएगा जिसको भेदा ही ना जा सके। हाँ, जिसको भेदा जा सके लेकिन थोड़ी सी कठिनाई के साथ, उसको हम कहते हैं दुर्भेद्य। ठीक है दोस्तों, आगे है आदि से अंत तक, तो इसका जो सही आंसर बनेगा दोस्तों आदंत। आदि से अंत तक का मतलब बनेगा आदोंत या आदंत, इसको कह सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। दोस्तों एक चीज और है, यहाँ पे ये जो द है ये इस प्रकार से लिखा जाता है, वो द है, लेकिन यहाँ पे हमने टाइपिंग इसी प्रकार से करवा रखी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको करेक्ट स्पेल्ट आपको बताना है कि यहाँ पे चार ऑप्शन है और आपको बताना है कि कौन सी शब्द की वर्तनी यहाँ पे बिल्कुल सही है। शब्द है उज्जवल। तो दोस्तों उज्जवल शब्द में होता क्या है कि जो जय है वो दोनों बार ही आधा प्रयोग होता है। ठीक है दोस्तों, जो उज्जवल शब्द का जय है वो दो बार आता है, जैसे ऑप्शन डी और ए में दिया ये गलत हो जाएगा। कई बच्चे यहाँ पे ऑप्शन बी में क्लिक करेंगे, मैं आपको बताना चाहूंगा कि जय है वो दोनों बार ही आधा जय का प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन सी इस सवाल का आंसर बनेगा। अगला जो सवाल उसमें है विद्यार्थी। ठीक है दोस्तों, तो विद्यार्थी जो शब्द सही है यहाँ पे, क्या वी बड़ी आएगी? बिल्कुल नहीं आएगी। ठीक है दोस्तों, वी है वो बड़ी नहीं आएगी, या र ऊपर आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। ठीक है, अब आप सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो र है ये थी के ऊपर आता है दोस्तों, यानी जैसे ये दे रखा है, तो यही इस सवाल का आंसर आएगा। ठीक है, विद्यार्थी आप खुद लिख के देखिए कैसे लिखा जाएगा। यहाँ पे है बहिष्कार, तो बाहिष्कार नहीं होता दोस्तों। ठीक है, और ये स इसका प्रयोग नहीं होता, ये भी स का प्रयोग नहीं होता, तो ये तो सिंपल आंसर हो गया ऑप्शन सी बहिष्कार। अगला सवाल है यहाँ पे दोस्तों उन्नीस नंबर, रिक्त स्थानों को भरना है दोस्तों। यहाँ पे ठीक है, गांधी जी ने विश्व शांति के लिए प्रेम और खालिस्तान का मार्ग बताया। ठीक है दोस्तों, तो आप उपयुक्त शब्द को यहां पे चुने कि उपयुक्त विकल्प क्या हो सकता है। क्या गांधी जी ने विश्व में प्रेम और सहयोग का मार्ग बताया था? नहीं। क्या दया का? नहीं। त्याग का? नहीं। गांधी जी ने अहिंसा का मार्ग बताया था, प्रेम और अहिंसा, शांति और अहिंसा। ठीक है दोस्तों, तो ऑप्शन सी सवाल का आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन है, आशा का खालिस्तान जीवन के अंधकार के दूर करता है। आशा का खालिस्तान जीवन के अंधकार को दूर करता है। तो दोस्तों इसका आंसर आएगा option A, sorry option B आएगा यहां पे। आशा का दीपक, कहते हैं ना भाई, आशा का दीपक जलाओ, अगर आप उम्मीद बनाए हुए हो तो आपकी जो जीवन में अंधकार है वो भी खत्म हो जाते हैं। तो उम्मीद की किरण जिसको कहते हैं ना, तो उसी को हम आशा का दीपक यहाँ पे कह रहे हैं। अगला सवाल है दोस्तों, निम्न में से अवयवी भाव समास कौन सा नहीं है? अवयवी भाव समास का उदाहरण कौन सा नहीं है दोस्तों? तो आजन्म, आजीवन, भरसक या राजकुमार। तो दोस्तों यहां पे जो आंसर आएगा राजा है जो कुमार, ऑप्शन डी, इसमें तत्पुरुष समास है, ये अवयवी भाव का समास का उदाहरण नहीं है दोस्तों। ठीक है, अवयवी भाव समास का जो डेफिनेशन है वो यही है कि अवयव का प्रयोग किया जाता है, जैसे आजन्म, आजीवन, भरसक, ये भरसक का मतलब पूरा जीवन जो घूमता रहता है। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। ऊंच नीच के भाव से समाज में विकास का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है। तो रेखांकित पद में समास कौन सा है दोस्तों? ऊंच नीच के साथ यहां पे देखिए आपको लाइनिंग नजर आ रही है, अंडरलाइन, तो इसको बताना है कि इस रेखांकित पद में समास कौन सा है, ऊंच नीच। ठीक है, तो इसका जो आंसर आएगा दोस्तों वो आएगा आपका ऑप्शन बी, द्वंद्व समास। ठीक है दोस्तों, ऊंच नीच, धीरे धीरे, आगे पीछे, ऊपर नीचे, इस प्रकार के जो जो शब्द होते हैं वो द्वंद्व समास के होते हैं। द्विगु समास में क्या होता है, संख्या का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, त्रिभुज, चतुर्भुज, त्रिमूर्ति, ठीक है, तो दशानंद, तो ये क्या है, द्विगु समास, जिसमें संख्या का प्रयोग किया जाता है। तो द्वंद्व में क्या होता है, पेयर होता है, धीरे धीरे, ठीक है, आगे पीछे, इस प्रकार के जो शब्द होते हैं, ऊपर नीचे, जैसे ऊंच नीच दे रखा है, तो ये क्या है, द्वंद्व समास है दोस्तों। ठीक है, अगला सवाल है, अणु अणु शब्द युग्म का सही अर्थ क्या है? यानी इसका मतलब अलग है अणु का, और ये अणु है इसका अर्थ अलग है दोस्तों। तो अणु अणु का जो सही अर्थ बनेगा दोस्तों, अणु का मतलब होता है कण, मिट्टी का कण, अणु, छोटा सा चीज कण, ठीक है। और अनु का मतलब होता है अनुसरण करना, किसी का पीछा करना, ठीक है। तो ऑप्शन बी सवाल का आंसर आएगा अनु। और अणु का मतलब है अणु से बनेगा कण और अनु से बनेगा अनुसरण, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अंशुमाली में कौन सा समास है? तो यहां पे दोस्तों आंसर आएगा ऑप्शन बी ब्राहुबी, बाहुबली। अंशुमाली का समास विग्रह होगा अंशु की माला है, ठीक है। यानी अंशुमाली का मतलब है अंशु की माला है जो, समझ में आ रही बात दोस्तों। अंशुमाला का जो विग्रह बनेगा इसका मतलब बनेगा अंशु की माला है जो वह है, अर्थात सूर्य। अंशु का मतलब होता है किरणें, प्रभा, ठीक है। तो अंशु की माला है जो वह अर्थात सूर्य, ठीक है। जैसे हम करते हैं दशानंद, तो दस है जिसके हाथ अर्थात रावण, तो बाहुबली समास, ठीक है। नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका अर्थात भगवान शिव, तो वो भी क्या है, बाहुबली समास। चक्कर पाणी या चक्कर स्वामी, चक्कर का है जो स्वामी अर्थात विष्णु भगवान, तो वो भी क्या होगा, बाहुबली समास होगा। बात आ रही समझ में दोस्तों। तो अंशुमाली क्या है, अंशु की माला है जो वह है, तो अर्थात सूर्य के लिए बात की गई है, तो बाहुबली समास यहां पे हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। अगला सवाल दोस्तों, किस वाक्यांश के लिए दिया गया हुआ शब्द एक शब्द सही नहीं है? यानी आपको यहां पे बताना है कि कौन सी यहां पे बात गलत है। जिस स्त्री की कोई संतान ना हो दोस्तों उसे हम बांझ ही कहते हैं, बिल्कुल सही है। जो कम बोलता है क्या उसको मितभाषी कहते हैं? नहीं। अच्छा, क्रम के अनुसार को हम यथाक्रम कहते हैं और जो स्मरण रखने योग्य है उसको हम स्मरणीय कहते हैं। भाई हाँ, इसको याद किया जा सकता है। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा इसका ऑप्शन बी आएगा, जो कम बोलता है उसको मितभाषी नहीं कहते हैं, तो ऑप्शन बी सवाल का आंसर आएगा। तो दोस्तों ये थी हमारी QUIZ आज की। आपको ये कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और दोस्तों वीडियो को लाइक करें। इसी प्रकार की डेली QUIZ आपको मिलने वाली है जी, अ, हिंदी की और जीके की QUIZ भी हम बहुत जल्दी लेके आ रहे हैं, अगर आपका सपोर्ट रहेगा तो, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें, SHARE करें, चैनल को SUBSCRIBE करें और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम का लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और अगर आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे जुड़ना है पीडीएफ्स के लिए या वीडियोज़ के लिए तो आप आ सकते हैं, उसका कॉन्टैक्ट भी हमने नीचे दे दिया है दोस्तों, ठीक है। लेकिन ध्यान रखेंगे इस फ़ोन नंबर पर फ़ोन ना करें, अर्थात नहीं तो ब्लॉक कर दिया जाएगा। व्हाट्सएप पे मैसेज करें हाय पीडीएफ, इतना आपको लिखना है, हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे, पीडीएफ दे देंगे दोस्तों, ठीक है। धन्यवाद।